वहाँ पर अगर कोई गैर मुस्लिम भाई मौजूद हैं तो सवाल कर सकते हैं अगर मौजूद हैं तो मेरा मौन है यह कि हर जाती हर धार्म के लिए जैसे हिंदू के लिए गीता और Ֆिस्टेयान के लिए भाई वेल यह अपना अपना इंट्रक्शनल मैंनौज है तो मेरा सवाल ये कि क्या कुरानी ऐसा किताब है कोई दूसरा किताब नहीं है जो दूसरे जाती दूसरे धर्म के लिए उसका इंट्रक्शनल मैनूल होगा भाई साब ने बहुत अच्छा सवाल पूचा है उन्होंने कहा है कि मैंने मेरे तकरीर में कहा कि कुरान सारी जाती के लिए इंस्ट्रक्शन मैनूल है मैंने में तकरीर में कहा कि कुरान सारे इंसानों के लिए इंस्ट्रक्शन मैनूल है और आपका ये सवाल है, कि आपके इसाब से वेद और भगवद गीता हिंदू के इंस्ट्रक्शन मैनियूल किताब है, कुरान मुसल्मान की किताब है, इंस्ट्रक्शन मैनियूल है, तो क्या सिर्फ कुरानी सारे इंसानों के लिए इंस्ट्रक्शन मैनियूल है, आईसी कोई और किता भई केने। ये सवाल बहुत अच्छा है। नाजल की गए थे दाओद आले सलम पे, इंजील नाजल की गए थे इसाल आले सलम पे, और कुरान जो आखरी किताब है नाजल की गए थे आखरी पैगंबर मुहम्मद सलम पे, आपका सवाल है कि सिर्फ कुरान सारे इंसानों के लिए बाकी किताब नहीं है, अब ये चार किता किताबों का कुरान मजीद में जिकर है लेकिन कुरान मजीद में ये भी कहा गया है कि हर दौर में किताब है मिसाल की तौर पे सूफ इबराहीम वो भी किताब है तो अल्ला ताला ने कई किताबे नाजल किये फिरिस नाम से चार का जिकर है इसके इलावा और किताबे है कोई कि वेद अल्ला की किताब में ये कह सकता हूँ हो सकता है मैं नहीं जानता हूँ हो सकता है वेद अल्ला की किताब है हो सकता है नहीं है क्यूंकि कुरान मजीद में इसका जिकर है मैं सव फीसद नहीं कह सकता हूँ कि ये है लेकिन मैं ये जानता हूँ कि जितनी भी किताबे कु पेले नाजल हुए, वो सिर्फ अपने लोगों के लिए थी और हिदायत थी एक वक्त के लिए, जितनी भी किताबे नाजल हुए एक लिए पैले, जाहे तोरा हो, जबूरो, आन्जीलो, या जितनी भी किताबे जिसका दिकर कुराल मजीड में नहीं आता है, वो नाजल हुई कि अपने लोगों के लिए वो पेगाम का अमल करना चाहिए जब तक नई किताब नाजलना हो अगर मान भी लेता हूं मैं मान भी लेता हूं कि वेद अगर खुदा की किताब हो मान लेता हूं मैं आपकी बात का वेद खुदा की किताब है तो वो सिर्फ उस वक्त के लिए था उन लोगों के लिए था, आज के लिए ने, क्योंके गुरान मजीद अल्ला के आखरी किताब है, वो सिर्फ मुसल्मानों के लिए नहीं, और सिर्फ चौजासो साल पहले के लिए, क्योंके वो आखरी किताब है, वो सारी इंसानियत के लिए थी, और क्यामत तक है, जितनी किता पे पहले आए, वो सिर्फ मेहदूत थी एक वक्त के लिए, और एक समय के लिए, खुसूसन कुछ इनसानों के लिए, मिसाल के तोर के अपर तोरा नाजिल हुआ था सिर्फ यहुद्वी के लिए, हुसा अलिससलाम पे नाजिल हुआ था, जब तक नहीं वहीं नहीं आए, उस कुरां मजजित का पेगाम है वो सिर्फ 24 сव सल पहले के लिए निये वो क्यामत तके लिये इसी लिए अगर मैं मानमी लेता हुभेद खुदा का कलाम था वो स्रिफ उक्स वक्स वक्स के लिए था और जितने भी अल्बा के कलाम जो कुरां मजजित के पहले आए वक्त के दौराण उनमें मिलावट होने लगी आज आप तैकी करेंगे जितनी मदभी किताब कुरान मजिद के इलावा सभी मदभी किताब में मिलावट है उस में कॉंकॉक्षेन हैं, फैब्रिकेशन हैं, बहुत मिलावट है, मिसाल के तोर पे मावारत पढ़ते हैं, जो कहते हैं पंडित, के मावारत सबसे पहले कहा गया था, अरजुन के ग्रैंटसन ने कहा था, उस वक्त आठ रजाज श्लोक थे, ये कहानी दोराई गई, जेनरेशन के पाज जनरेशन, फिर मावारत में होगे चौबीस हजाज श्लोक, आज मावारत में लाक श्लोक है, तो इसमें मिलावट होने लगी, आज आप देखेंगे मावारत टेलेविजन पर उसके अंदर बैक्राउंड में मरुतिकार भी जा रही है, ये और एक मिलावट है, मरुति रखने के लिए, बड़ क्यूंके कुरान मजीद आखरी किताब है, और अल्ला सुभानाओ ताला जानते का एक ताक एमत तक रेने वाली है, इसलिए लिए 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 इस रिए पहुत अब्राइब पंदरा, आयत नमबर नौ में, के हम ने कुरान नाजिल किया, हम इ रहे हो चाए साओधे अरेबिया में चाए अमेरिका में चाए हुके में चाए आप हिंदू मजभी खांदान में पैदा हो या इसाइक खांदान में पैदा हो या मुसलमन खांदान में पैदा हो आज सारे इनसानों को अल्ला के आखरी पहगाम कुरान मजीद पढ़ना उसकी बात मानना चाहिए इसलिए मैं कहता हूं गुरान मजीद सारे इनसानों के लिए ये चीज़ मैं वेज के बारे में नहीं कह सकता हूं क्यूंकि अगर आप त्हकी करते है वेज में भी मिलावाट है आज अगर आप साइंस के जरीए तैकी करने लगेंगे कुरान मजजित को छोड़के बाकी सारे किताबों में आपको गलती मिलेंगी तो ये गलती मैं अल्ला को मनसूब नहीं कर सकता हूँ मैं नहीं कर सकता हूँ ये गलती भगवान ने की इश्वर ने की अल्ला ने की क्योंके ये जितनी किताबे कुरान मजजित के पहले आए वो सिर्फ महदूद थी कुछ लोगों के लिए और महदूद थी वक्त के लिए अल्ला ने भगवान ने इश्वर ने इसे महفوظ रखने की जरुवत नहीं समझी आज क्योंके कुरान मजजी आखरी पेगामे अल्ला का अल्ला ताला खुद कहते है कि वो महफूद रखेंगे इसलिए मैं कहता हूँ कुरान मजजीद एक वाहिद किताब है सारी दुनिया में जो सारे इंसानों के इंस्ट्रक्शन मैन्यूल है मेरी भी और आपकी भी अब दो आपके वाहिए रखेंगे